नमस्कार मैंना मालोग है आप लाइश्टीज देख रहे हैं जेडियू के सभी नेताओं के साथ बरी बैठक करने वाले हैं जेडियू के रास्टे अध्यक्ष लरन सिंग इस वक्त की बरी खबर निकल क्यारी है जब से लरन सिंग रास्टे अध्यक्ष बने हैं उसके बाद प कैसे आगे बढ़ाये जाया सबके कार्प्रणाली को देखेंगे कैसे सभी प्रकोष्ट के जो अध्यक्ष वो कार कर रहे हैं संगठन का जो विस्तार हो रहा है वो कितने हद तक ठीक तरीके से हो रहा है इन तमाम चीजों के बारे में जानकारी वो लेंगे और देखनारी बात संगठन का प्रकोष्ट है सभी संगठन के प्रकोष्ट के पर्दियस सदेश को बुलाए गया है और उसमें पार्टी के अभी तक उन्होंने जो संगठन का जो स्वरूफ है और जो काम उन्हों के द्वारा किया गया है उनका जो फीजन है उनका जो मीशन है और उनका जो त लगतार आप जानते हैं कि जब सिव विधान सभाव चुनाओ विगत विधान सभाव के बाद अभी लगतार पार्टी बैठक कर रही है और काफी पार्टी ने काफी विवर्ज के बाद जो संगठन को विस्तार करने के लिए संगठन को मजबूती करने के लिए धरदार बनाने के लिए निचली हिकाई तक के संगठन को कारा करने के लिए पार्टी जो है काम कर रहे हैं और उसी मिताहद ऐसा कार्चकर र अपना व्योरा उपस्थ करें तेकि वह तो बड़े उपर के लेवल की चीज है जो हम लोग का अभी तो आकलन करना है हम लोग को जो भी काम हमारे जो जिम्मारी उनको दिया गया है उजिवारी का उन्होंने अपना जिम्मारी का निर्भान किस तरह कर रहे हैं नहीं संगठन परफले परदर अच्छा होगा उनको परशाहित करेंगे उनको आगे बहाएंगे. जो काम जो अपनी जीमवारी से माने दूर भाग रहे हैं अपनी जीमवारी निष्ठा पुरबख नहीं कर रहे हैं तो नौ सितंबर को बैठक होनी है और क्या कुछ उमेश कुश्वाहा जो कि जेडियू के प्रदेश अध्यक्ष अपने सुना है जेडियू के राष्टे अध करेंगे इस बैठक कि अध्यक्षता करेंगे और तमाम उन बातों पर चर्चाएं होंगी देख मारी बाती होंगी कि कुछ बड़े चेहरों पर क्या ग्याज गिर सकती है कुछ प्रकोस्ट के अध्यक्ष क्या बदले जा सकते हैं जो अपनी जमिदारियों को अच्छे से नह करें धने बाद